भारत के यशर्ष्ष्वी प्रधानमंत्री मारनिय नरेंद्र भाई मुधी जी अपने मनोभाव प्रकट करेंगे सियावर राम चंद्र की जय सियावर राम चंद्र की जय स्रद्धे मंच सभी संथ एवं रशीगण यहाँ उपस्तित और विश्व के कौने कौने में हम सब सखाज जुड़े हुए सभी राम भक्त आप सब को प्रणाम आप सब को राम राम आज हमारे राम आ गए है सदियों की प्रतिछा के बाद हमारे राम आ गए है सदियों का अभूत्पुर्व धैरिया अन गिनत बलिदान प्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभुराम आ गए हैं इस शुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बधाई मैं अभी गर्ब गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूँ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अवरुद्ध है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टैंट में नहीं रहेंगे हमारे राम लला अभी दिव्य मंदिर में रहेंगे मेरा पक्त विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुभूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पंश पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरां ये उर्जा ये घड़ी प्रभूस्री राम का हम सब पर अशिरवाद है 22 जनवरी 2024 का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पुर्देश में कुमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वाचियों में उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौं से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे हैं और ये कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद गटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है ये समय सामान ये समय नहीं है ये काल के चकर पर सर्वकालिक शाय से अंकित हो रही अमीट स्मृती रेखाएं है साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूँ मैं माता जान की लक्षपन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिन के आशिरवाद से ये महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियारी इस समय हमारे आज पास उपस्तित है मैं इसे भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतग्यता पुर्वग नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से छमा याचना भी करता हूँ हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक ये कार्यकर नहीं पाए हैं आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वाथ है प्रभू राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों प्रभू बिलो की हर्फे पुरबासि जनित वियोग बिबत्ति समनासि अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्यावासि समगर देश्वासि हर्फ से भर गए लंबे वियोग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया उस कार्खन में तो वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था तब भी इतना सही था इस युग में तो अयोध्याव और देश्वासियों ने सेंकडो वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने वियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम बिराजमान है संविधान के अस्तितों में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु प्रभु सिर्राम के अस्तिप्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली। मैं आभायर वेक्त करूंगा भारत की न्याए पालिका का जिसने न्याए की लाज रखली। न्याए के परियाए प्रभु राम का मंदिर भी न्याए बद्ध तरीके से ही बना। साथियों आज गाउं गाउं में एक सार किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं। आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं। स्वच्छता भ्यान कलाए जा रहे हैं। पुरा देश आज दिपावली मना रहा है। आज शाम घर घर राम जोती प्रजवलित करने की तैयारी है। कल मैसरी राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था। जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे। वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था। उस भाव मैपल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम मप्रयास था। वहाँ पर मैंने पुष्ट बंदना की। वहाँ मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था। उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशा में बढ़ेगा। अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरान मैंने उन स्थानों का चरन प्रस करने का प्रयास किया। जहां प्रभु राम के चरन पड़े थे। चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो। करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो। आंदर प्रदेश में लेपाक्षी हो। स्री रंगम मेर रंगनाथ स्वामी मंदीर हो। मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला। सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है। प्रभु राम तो भारती आत्मा के कन कन से जुड़े हुए है। राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है। हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को छुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा। इससे उत्कुष्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है। मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशाओं में रामायन सुनने का अवसर मिला है। लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस उपसे सुनने का मोका मिला। राम को परिभाशित करते हुए रुश्यों ने कहा है रम्ते यश्मिन इती रामह हर्थात जिसमें रम जाए वही राम है। राम लोक की इस्मृतियों में परवसे लेकर परंपराव में सर्वत्र समाय हुए है। हर यूग में लोगों ने राम को जीया है। हर यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है। और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है। प्राजिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं। राम कथा असीम है और रामायन भी अनिंत है। राम के आदर्श, राम के मुल्य, राम की सिक्षाएं, सब जगह एक समान है। प्रिए देश वाजियों, आज इस आइतिहाजिक समय में, देश उन व्यक्तितों को भी याद कर रहा है। जिनके कारिय और समर्पन की वज़ से, आज हम ये शुब दिन देख रहे हैं। राम के इस काम में, कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्ठा करके दिखाई है। उन अंगिनत राम भक्तों के, उन अंगिनत कारसेवकों के, और उन अंगिनत संत महत्माओं के, हम सब रने हैं। साथियों, आज का ये अवसर, उत्सवता का ख्षण तो है, लेकिन इसके साथ ही, ये ख्षण भारतिय समाज की, परिपक्वता के बोध का भी ख्षण है। हमारे लिए, ये अवसर, सिर्फ विजय का नहीं, बिनय का भी है। दुनिया का इतिहास साक्षी है, कि कई राष्ट, अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं। ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजी हुई गांटों को खोलने का प्रयास किया, उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई। बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्चिल परिस्थित्या बन गई। लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भाउकता के साथ खोला है। वो ये बताती हैं कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है। वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बनागा तो आग लग जाएगी। ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाए। राम लला के इस मंदिर का निर्माँ भारतिय समाज के शांती, धैरिय, आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है। हम देख रहे हैं, ये निर्माँ किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है। राम मंदिर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है। उन लोगों से आहवान करूँगा। आईए, आप महसूस कीजिए, आपनी सोच पर पुनरविचार कीजिए। राम आग नहीं है, राम उर्जा है। राम विबाद नहीं, राम समधान है। राम सिर्फ हमारे नहीं है, राम तो सब के हैं। राम बरतमान नहीं, सिर्फ बरतमानी नहीं, राम अनंत काल है। साथियों, आज जिस तरफ राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है। उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे हैं। जैसा उत्सव भारत में हैं, वैसा ही अनेक देशों में है। आज अयोज्धा का ये उत्सव, रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है। राम लला की प्रतिष्ठा वसुधेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है। साथियों, आज अयोध्या में केवल स्री राम के विग्र रूप की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई है। ये स्री राम के विप्रफ में साक्षात भारतिय संस्कृति के प्रतिष्ठा है। ये साक्षात मानविय मुल्यों और सर्वोच्य आदर्षों की भी प्राण प्रतिष्ठा है। इन बुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपून विश्व को है सर्वे भवन को सुखे जाए यह संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है यह मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है यह भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिख दर्शन का मंदिर है यह राम के रुप में राष्ट चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विवु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताव्योता की नहीं होता उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्राणी प्रप्य वर्षानी रागव हो अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठीत हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थाप मिपुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थाप ना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश वात्यों आजयो द्यभूमी हम सभी से प्रतिय नाम वक्त से प्रतिय भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्योग का इंतियार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस आउसर पर जो दैव जो दैव या आत्माए हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्रमन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जईपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते है राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राश्चन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूप की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राश्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ती हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण हैं जीने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ती सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का अधार मनेंगे और यहीं तो हैं देव से देश और राम से राश्ट की चेतना का विस्तार। दूर सुदूर जंगल में कुटिया में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी मा शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है। मा सबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे। प्रतेग भारतिय में जन्मा यही विश्वास समर्थ सक्षम भग्व्य भारत का अधार मनेगा। और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार। हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से परे है। निशाद राज का राम के प्रति सम्मोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है। सब अपने हैं सभी समान है। प्रतेग भारत्य में अपनत्व की बंदूत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भग्व्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो है देव से देश और राम से राश्ट की चेतना का विस्तार साथियों आध देश में निराशा के लिए रत्ती भर भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूँ मैं तो बहुत छोटा हूँ अगर कोई यह सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का स्मरणी हमें हमारी इस हिचक तो दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो देव से पेश और राम से राष्ट का राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों लंका पती रावन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ति के ध्यानी थे लेकिन जटायू जटायू जी की मुल्य निष्टा देखिए बियम्महा बली रावन से भीड़ गए उन्हें भी पता था कि वो रावन को पराष्ट नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चनोती दी कर्तब्य की यही पराकास्ता समर्त सक्षम बव्य दिव्य भारत का अधार है और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार आईए हम संकरपले के राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल पल शरीर का कान कान राम समर्पन को राष्ट समर्पन के देश से जोड देंगे मेरे देश वास्यों प्रभु सी राम की हमारी पूजा विशेस होनी चाहिए ये पूजा स्वा से उपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए ये पूजा अहम से उड़कर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभू को जो भोग चड़ेगा वो विख्सित भारत के लिए हमारे परीश्रम की पराकाष्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य पराकम पुर्शार समर्पन का प्रसाद प्रभू राम को चड़ाना होगा इनसे नित्य प्रभूराम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वयवशाली और विख्सित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश वास्यों ये भारत के विकास का अमर्त काल है आज भारत युवाश शक्ति की पूंजी से बढ़ा हुआ है उर्जा से बढ़ा हुआ है ऐसी सगारत्म परिस्तितियां पिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवावों से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की परंपरा की प्रिनणा है आप भारत की उस पीड़ी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चान पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रा लाग किलो मिटर की आत्रा करके सूर्य के पाँच जाकर मिशान आजित्य को सफल बना रही है जो आस्मान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना है परंपरा की पवित्रता और आधुनिक्ता की अनंतता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत सम्रुद्धी के लक्स तक पहुँचेगा मेरे साध्यों आने वाला समाए अब सफलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है ये भग्वे राम मंदिर साथ्ची बनेगा भारत के उतकर्ष का भारत के उदय का ये भग्वे राम मंदिर साथ्ची बनेगा भग्वे भारत के अब्युदय का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमानित हो, अगर लक्ष सामुहिक्ता और संगर्दि सक्ति से जन्वा हो, तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संबहु नहीं है। ये भारत का समय है, और भारत अब आगे बढ़ने वाला है। शताब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुँचे हैं। हम सबने इस युक का, इस कानखन का इतिजार किया है। अब हम रुकेंगे नहीं, हम विकास की उंचाई पर जाकर ही रहेंगे। इसी भाव के साथ, राम लला के चरणों में प्रणाम करते हुए, आप सभी को बहुत-बहुत सुपकामरा है, सभी संतों के चरणों में मेरे प्रणाम, शियावर राम चंद्रकी, शियावर राम चंद्रकी, शियावर राम चंद्रकी, करने